जय हिंद दोस्तों, आज से हम r.s.aggarwal जो Maths है इसको कंप्लीट डिटेल में पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम गणेश जी का नाम ले लेते हैं, श्री गणेशाय नमः, जय भोलेनाथ, जय महाकाल। ठीक है, इस बार सभी को सफलता प्रदान करे ऐसी मैं मनोकामना करता हूँ। हम सबसे पहले यहाँ पर संख्या पद्धति चैप्टर से स्टार्ट करेंगे। हम थोड़ा सा इस वीडियो में डिस्कशन कर लेते हैं जिससे कि आपको एक आइडिया हो जाए हम किस तरीके से इसको पढ़ने वाले हैं। मैं न्यू r.s.aggarwal जो बुक है 2022 लेटेस्ट एडिशन, इससे आपको क्वेश्चनों को प्रैक्टिस कराऊंगा। बाकी बेसिक मैं अलग-अलग बुकों से भी बेसिक को कंप्लीट पढ़ाऊंगा ताकि आपका बेसिक बिल्कुल भी ना छूटे। कॉन्सेप्ट मैं आपको स्टार्टिंग की क्लास में पढ़ाऊंगा और इसके बाद जो बुक में एग्जाम्पल दी हैं, उदाहरण दी हैं, जैसे कि फर्स्ट चैप्टर की बात करते हैं, इसमें 15 उदाहरण हैं, पहले हम उनको सॉल्व करेंगे, इसके बाद इसकी एक्सरसाइज हम स्टार्ट करेंगे और मैं सभी क्वेश्चनों को आपको सॉल्व कराऊंगा। जो बहुत ज़्यादा सिमिलर रहेंगे उन क्वेश्चनों को मैं ड्रॉप करता जाऊंगा, है ना। यदि फिर भी उनमें से कोई क्वेश्चन आपसे नहीं बनता है तो आप उन नीचे कमेंट्स में बताएंगे, तो मैं एक स्पेशल क्लास में उन डाउट को फिर से सॉल्व करा दूंगा। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। इससे पहले एक चीज़ और आपको बता दूं, देखिए r.s.aggarwal Maths जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं सभी में काम आती है, है ना। चाहे एमपी पुलिस लें, mp si लें, यूपी पुलिस लें, यानी कि ऑल इंडिया लेवल के जितने भी वनडे एग्जाम होते हैं, एसएससी, बैंक, रेलवे, इन सभी में ये बुक सबसे बेस्ट बुक मानी जाती है। तो इससे आप एक बार गणित पढ़ लेते हैं तो आप इन सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं में, यानी कि इंडिया की सभी जो एग्ज़ाम है उनमें आप आउट ऑफ आउट नंबर ला पाएंगे। ठीक है, इस बुक पर लिखा भी है सभी एग्ज़ामों के नाम। चलिए अब हम ज़्यादा डिस्कस ना करते हुए सीधा सब्जेक्ट पे आते हैं, संख्या पद्धति, number system. ठीक है, आज मैं इस वीडियो में इसका बेसिक बताने वाला हूँ। आज हम कोई भी क्वेश्चन को यहाँ पर प्रैक्टिस नहीं करेंगे, बस बेसिक समझेंगे। ठीक है, तो बेसिक आप अच्छे से समझिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं अंक। अंक क्या होता है दोस्तों? देखिए अंक होता है कोई भी गिनती की संख्या, जैसे हो गई 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9। देखिए यही गिनती के अंक होते हैं, यानी कि जितने भी अंक बनते हैं हमारे इन्हीं डिजिट से बनते हैं। तो इतना आपको मालूम होगा, बेसिक सी जानकारी है। टोटल हमारे 10 अंक होते हैं ना, 0 भी एक अंक होता है। ठीक है, अब आती है बात प्राकृतिक संख्या की। प्राकृतिक संख्या को इंग्लिश में कहते हैं नेचुरल नंबर, यानी कि गिनती की जितनी भी संख्या होंगी उनको हम क्या कहेंगे, प्राकृतिक संख्या कहेंगे। ठीक है, गिनती की संख्या यानी काउंटिंग नंबर हमारे प्राकृतिक संख्या कहलाते हैं नेचुरल नंबर। यानी कि 1 से स्टार्ट होंगे, 1 2 3 four, five, six, ठीक है, इस प्रकार से डैश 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 कहाँ तक, अनंत तक, जहाँ तक भी आप इसको काउंट कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं, यानी कि अनंत तक, ठीक है, इन्फिनिटी में लगा देता हूँ। ये सारी हमारी क्या कहलाएंगी, प्राकृतिक संख्या, नेचुरल नंबर। तो यहाँ पे समझना क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होती है, तो सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या होगी वन। सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या इसको निकालना असंभव है, ठीक है, या अपरिभाषित होगा, असंभव होगा, ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा। क्लियर है। पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या इंग्लिश में इसको कहते हैं होल नंबर, यानी कि हम प्राकृतिक संख्या में ज़ीरो और शामिल कर दें, यानी कि ज़ीरो से स्टार्ट होंगे, ज़ीरो वन टू थ्री फोर, है ना, फाइव सिक्स सेवन, इस प्रकार से ये भी कहाँ तक जाएंगी, अनंत तक जाएंगी। अब यहाँ से एक क्वेश्चन फिर पूछा जा सकता है, सबसे छोटी पूर्ण संख्या ज़ीरो होगी और सबसे बड़ी पूर्ण संख्या ज्ञात करना असंभव है। क्लियर है। मैं बहुत आराम आराम से समझाऊंगा, यदि किसी को फास्ट पढ़ना है तो स्पीड बढ़ाकर आप देख सकते हैं, है ना। सम संख्या, सम संख्या इसको इंग्लिश में कहते हैं इवन नंबर, ठीक है। सम संख्या, सम संख्या कौन सी होंगी दोस्तों, यानी कि ऐसी वो संख्याएं जो दो से पूरी तरह विभाजित हो जाएं वो हमारी सम संख्या कहलाती हैं, जिसमें क्या दो से विभाजित हो जाएं, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, दो से विभाजित होने वाली संख्याएं हमारी क्या कहलाएंगी, सम संख्याएं। जैसे कि इसके एग्जाम्पल में बात करें, इसके एग्जाम्पल सम संख्या जैसे कि हम यहाँ पे ले लेते हैं, आ, कोई भी संख्या ले लें, दो, दो से विभाजित है सम होगी, चार छः आठ दस, या कोई बड़ी संख्या लेना चाहें तो दस सौ अस्सी या कुछ और भी संख्या ले सकते हैं। तो ये सभी संख्या कैसी है, दो से विभाजित है, दो से देखिए दो भी कट जाएगा, चार भी, छः भी, आठ भी, दस भी, इसको काटेंगे तो दो से ये भी कट जाएगा, है ना। यानी कि ऐसी संख्या जिनमें दो से पूरी तरह भाग चला जाए तो हमारी सम संख्याएं कहलाएंगी। सम संख्याओं को पहचानने का और सिंपल आपको मैं नियम बताता हूँ कि कितनी भी बड़ी संख्या हो उसका इकाई का अंक देखें आप, ज़ीरो आए, दो आए, चार, छः, आठ, ठीक है, ज़ीरो दो चार छः आठ आपको इकाई स्थान पर कहीं पर भी दिखाई दे तो वो सारी संख्या हमारी कौन सी संख्या होंगी, सम संख्याएं होंगी, इवन नंबर होंगे, ठीक है। देखिए बेसिक आप अच्छे से समझ के चलिएगा। विषम संख्याओं की बात करते हैं, इंग्लिश में इसको कहते हैं क्या, ऑड नंबर, यानी कि उल्टा हो जाएगा इसका, ऐसी संख्या जो दो से विभाजित ना हो, जो दो से विभाजित नहीं होंगी वो हमारी क्या कहलाएंगी, विषम संख्याएं, ठीक है, दो से विभाजित नहीं होंगी। एग्जाम्पल में हम इसके लें तो विषम संख्या हम ले सकते हैं एक, तीन, पाँच, सात, ठीक है, नौ तो विभाजित, सॉरी नौ दो से विभाजित नहीं होगी, नौ, ग्यारह, तेरह, है ना, इस प्रकार से कोई बड़ी संख्या भी हम ले सकते हैं, पंद्रह, इस प्रकार से चलती जाएंगी। इनमें देखिए किसी भी संख्या में आप भाग लगाएं दो से भाग नहीं जाएगा, तो ऐसी संख्याएं जिनमें दो से भाग नहीं जाता वो हमारी विषम संख्या कहलाएंगी। इनको पहचानने का एक सरल नियम आप याद रख सकते हैं। इन संख्याओं में इकाई स्थान पर हमेशा क्या आएगा, इन अंक को याद रखिए, एक, तीन, पाँच, सात और नौ। इकाई स्थान पर ये अंक दिखाई दें वो हमेशा विषम संख्या होंगी। मैं आपको दो तरीके बता रहा हूँ, है ना, या तो भाग लगाकर भी चेक कर सकते हैं, फिर इकाई अंक भी देखकर आप सम विषम बता पाएंगे। अब देखिएगा हम आगे बढ़ते हैं, भाज्य संख्या, ठीक है। तो भाज्य संख्या क्या होगी दोस्तों, देखिए नाम से ही क्लियर है, यानी कि ऐसी संख्या जिसमें एक और स्वयं, यानी कि वो संख्या स्वयं, तो जिस भी संख्या में एक, एक से तो सभी में जाएगा और स्वयं यानी कि अपने आप से और स्वयं के अलावा किसी अन्य संख्या से के अलावा, है ना, मैं यहाँ पे शॉर्ट में लिखूंगा के अलावा अन्य संख्या से, अन्य संख्या से विभाजित होने वाली संख्या हमारी भाज्य संख्या कहलाएंगी। जैसे कि एग्जाम्पल से हम समझते हैं, भाज्य संख्या के हम कोई भी एग्जाम्पल ले लें, जैसे कि चार हो गया, छः, आठ, है ना, नौ, दस, ऐसे कोई भी हम ले सकते हैं। जैसे कि इसमें देखिए चार में देखें कि भाज्य है या नहीं है, तो इसमें एक और चार से तो हमेशा जाएगा, एक और स्वयं से, इसके अलावा दो से जा रहा है तो देखिए अन्य संख्या से भाग चला गया भाज्य। छः में एक और छः के अलावा दो से भी जाएगा, दो तीन छः और तीन से भी जाएगा, तो छः भी कैसी हो गई भाज्य। आठ, एक और आठ के अलावा दो से चला जाएगा, चार से चला जाएगा। नौ में एक और नौ के अलावा तीन से चला जाएगा, है ना। यानी कि ऐसी संख्या जिनमें एक और स्वयं संख्या के अलावा किसी अन्य संख्या से भाग चला जाए वो हमारी भाज्य संख्या कहलाएंगी। अभाज्य इसका उल्टा होगा, यानी कि देखिए जिसमें एक और स्वयं के अलावा, एक और स्वयं संख्या के अलावा अन्य से भाग ना जाए, ठीक है, मैं शॉर्ट में लिखता हूँ, अन्य से भाग ना जाए, तो ऐसी संख्याएं क्या कहलाएंगी हमारी अभाज्य संख्या, जिनमें एक और स्वयं, एक और स्वयं से तो सभी में जाता है, इनके अलावा किसी भी संख्या से इनमें भाग ना जाए वो सारी संख्या हमारी कैसी कहलाएंगी अभाज्य संख्या। जैसे एग्जाम्पल में लें दो, दो में देखिए एक और दो के अलावा किसी से भी ये नहीं कटेगा, तो दो अभाज्य संख्या होगी। इसमें कन्फ्यूज़न हो जाता है, दो को हम भाज्य लगा देते हैं, नहीं, क्योंकि एक और स्वयं संख्या के अलावा इसमें किसी से भाग जा रहा है क्या, नहीं जा रहा, तो ये हमारी क्या कहलाएगी अभाज्य संख्या।
तीन, पाँच, सात, है ना, ग्यारह, बड़ी संख्या और लें तो उनतीस, है ना, और भी कोई बड़ी लें सैंतीस। तो इनमें देखिए उनतीस में एक और उनतीस के अलावा किसी से नहीं कटेगी, सैंतीस एक और सैंतीस के अलावा किसी से भी नहीं कटेगी। यानी कि ऐसी संख्या जो एक और स्वयं के अलावा किसी से भी ना कटे, कैंसिल हो या भाग ना जाए, वो हमारी अभाज्य संख्या कहलाएंगी। अब आगे बढ़ते हैं, सह अभाज्य संख्या जिसको को प्राइम नंबर भी कहते हैं। तो ये सह अभाज्य संख्या क्या, कौन सी संख्या होती है, यानी कि ऐसी संख्या जिनमें महत्तम समवर्तक यानी एच सी एफ जो संख्या होती है उनका एच सी एफ एक हो, यानी कि एक के अलावा कोई इसमें कॉमन जो फैक्टर हो वो ना हो, वो हमारी सह अभाज्य संख्या या को प्राइम नंबर कहलाती है। जैसे कि अब एग्जाम्पल से समझिएगा, इसको एग्जाम्पल समझ में आएगा। चार और पाँच, चार और पाँच है, इन दोनों को एच सी एफ निकालें एक आएगा, यानी कि इन दोनों के बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, यानी कि दो से चार कट रहा है तो पाँच नहीं कटेगा, पाँच से पाँच कट रहा है चार नहीं कटेगा, यानी ऐसी कोई भी कॉमन संख्या नहीं होना चाहिए एक के अलावा जिससे दोनों आपस में कट जाए। जैसे कि दो लें, दो से चार कट रहा लेकिन पाँच नहीं कट रहा है ना, सिर्फ एक है, एक से चार भी कट रहा पाँच, एक के अलावा कोई भी संख्या नहीं आएगी जो इन दोनों को एक साथ कैंसिल कर सके। तो ऐसी संख्या हमारी सह अभाज्य संख्या या को प्राइम नंबर कहलाती है। और एग्जाम्पल में देखिए, जैसे ग्यारह और तेरह हो गई, तो किसी के पहाड़े में ऐसा नहीं आएगा, तो ग्यारह से ग्यारह कट जाएंगे तेरह नहीं कटेंगे, तेरह से तेरह कटेंगे तो ग्यारह, यानी एक से दोनों कटेंगे केवल, एक के अलावा दोनों संख्या कैंसिल ना हो तो हमारी को प्राइम नंबर कहलाती है। ठीक है, जैसे सत्रह उन्नीस। देखिए इन सब का यूज़ कहाँ पे होगा, जब हम चैप्टर को पढ़ेंगे number system, और इसके अलावा भी कई सारे चैप्टरों में इन कॉन्सेप्ट का हमारा यूज़ होता है। तो Maths का ये बिल्कुल बेसिक है, इसको हमें पढ़ना ही होगा। आप एक बार थोड़ा सा समय लगा लीजिए, जब आप नौकरी करने तैयार हो ही गए हैं तो थोड़ा सा पेशेंस भी बना के रखिए। मैं कहता हूँ कि आप पाँच से छः महीने बेहतरीन तरीके से पढ़ाई कीजिएगा, आपका ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा जिसको आप क्वालिफाई करना चाहेंगे और वो आपसे क्वालिफाई नहीं होगा। बस सही डायरेक्शन में मेहनत करिएगा, डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, परिमेय संख्याएं। ठीक है, परिमेय संख्याओं की बात करते हैं, इसको रेशनल नंबर कहा जाता है इंग्लिश में। परिमेय संख्या क्या होंगी दोस्तों, देखिए ऐसी संख्या जिनको हम p बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं, p बटे क्यू के रूप में, लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन होगी, जो q है, ठीक है, q नीचे नॉट इक्वल ज़ीरो आ गया, यानी यहाँ पे ज़ीरो नहीं रख सकते, बाकी p और q की जगह कोई भी संख्या रख दीजिए वो परिमेय संख्या कहलाएंगी। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हमें ऐसे रखें, यहाँ पे जैसे कि सिंपल संख्या भी रखें, पाँच ऊपर और q एक रखें तो पाँच, तो पाँच परिमेय संख्या कहलाएगी। ठीक है, इसके अलावा सात, कोई भी यानी कोई भी नंबर आएगा वो परिमेय संख्या कहलाएगी। जैसे हम बाईस बटे सात लिखें तो देखिए पी बटे क्यू के रूप में लिख पा रहे हैं, इसको पी बटे क्यू के रूप में लिख पा रहे हैं, इसके कुछ नहीं मतलब एक है, इसलिए इसको हम परिमेय संख्या कहते हैं। बात क्लियर है? या-, यानी कि इस प्रकार से कोई भी संख्या आएगी सात बटे नौ, जिसको हम पी बटे क्यू के रूप में लिख पाएँ वो हमारी परिमेय संख्या कहलाएगी। क्लियर है? चलिए अपरिमेय संख्या यानी कि इर्रेशनल नंबर, इसमें क्या होगा, यानी कि इसको हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, इसको हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, ये हमारी अपरिमेय संख्या कहलाएंगी। जैसे कि इसमें पाई, पाई को आप देखिए पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, लेकिन पाई का मान जो बाईस बटे सात है उसको लिख सकते हैं। मान अलग चीज़ है, मान परिमेय संख्या में आएगा और पाई चूँकि एक सिंबल है इसको हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते, इसलिए अपरिमेय संख्या कहलाएगा। क्लियर है? रूट की जितनी भी संख्या आएंगी, रूट टू हो गया, रूट थ्री हो गया, या तो पॉजिटिव हो या फिर नेगेटिव हो, तो ये सारे हमारी जो रूट की संख्या होंगी वो अपरिमेय संख्याओं के अंदर आएंगी। इतनी बात क्लियर समझ में आ रहा है ना? चलिए, आपको कहीं भी दिक्कत आती है तो आप नीचे कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं, और टेलीग्राम की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर आप जुड़ जाइएगा। मैं इस जो भी क्लास यहाँ पे कराऊंगा इसकी पीडीएफ, अ, वहाँ ग्रुप में डाल दूंगा, जिससे आप घर पर भी इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। वास्तविक संख्या यानी कि रियल नंबर, रियल नंबर क्या होंगे, जिसमें परिमेय अपरिमेय, ठीक है, दोनों को हम मिला दें, देखिए परिमेय और अपरिमेय दोनों को मिला दें तो वो हमारी वास्तविक संख्याएं कहलाएंगी। ठीक है, तो ये क्या होता है, परिमेय एवं अपरिमेय दोनों का सम्मिलित रूप, ठीक है, अ, ठीक है, अपरिमेय यानी कि परिमेय और अपरिमेय संख्याओं का सम्मिलित रूप, ठीक है, प्लस लगा देता हूँ, यानी दोनों को मिला दें तो हमारी क्या कहलाएंगी, वास्तविक संख्या। तो इसमें क्या आ जाएंगी, देखिए इसमें सारी संख्या आ जाएंगी, पाँच, सात, या फिर जो अंश बटे हर के रूप में है, रूट में है, पाई में है, नेगेटिव है ना, इस प्रकार। तो ये सारी संख्या हमारी वास्तविक संख्या कहलाएंगी। ठीक है दोस्तों, आपने संख्याओं के बारे में इतना आपने परिचय जान लिया। अब चलिए हम थोड़े से आगे बढ़ते हैं। अभी तक आपने वीडियो को यदि लाइक नहीं करा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, है ना। आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मुझे एक अंदाज़ा रहेगा कि आप इंटरेस्टेड हैं या फिर नहीं है। चलिए, जाति मान क्वेश्चन यहाँ से परीक्षा में पूछा जाता है कि जाति मान जिसको लोकल वैल्यू कहते हैं, एक आपके सामने संख्या दे दी जाएगी और पूछा जाएगा इसमें से कोई भी अंक होगा इसका जाति मान कितना होगा। तो यहाँ से समझिए, जैसे पूछा जाए इस संख्या में पाँच का जाति मान कितना होगा, तो जिस संख्या का जाति मान पूछा जाए वो संख्या ही उसका आंसर होगी पाँच। पूछा जाए सात का जाति मान कितना होगा तो आप बताएंगे सात। छः का जाति मान तो आप बताएंगे छः। जिस भी संख्या का जाति मान पूछा जाए, लोकल वैल्यू पूछी जाए, वो स्वयं संख्या ही होगी। बात क्लियर है। एक नंबर के यहाँ से प्रश्न कभी-कभी परीक्षा में पूछ लिया जाता है, बहुत ही सरल होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं।
स्थानीय मान, जिसको प्लेस वैल्यू कहा जाता है, इसमें भी एक संख्या दे दी जाएगी और किसी अंक का आपसे स्थानीय मान पूछ लिया जाएगा। मान के चलिए छः का स्थानीय मान पूछे तो आप छः लिखेंगे और पीछे अंक देखेंगे दो हैं तो दो जीरो लगा दें तो छः सौ होगा छः का स्थानीय मान। चलिए दो का पूछे तो दो लिखेंगे, इसके पीछे कितनी चार अंक है, एक दो तीन चार, तो दो का स्थानीय मान आ गया। पाँच का पूछे, जिस संख्या का भी पूछे उसको लिखेंगे स्थानीय मान और पीछे अंक देखेंगे एक दो तीन, एक दो तीन। तो हमने जाति मान और स्थानीय मान निकालना सीख लिया है। अब हम जो विभाज्यता के नियम हैं, जिसको विभक्ति के नियम भी कहते हैं, आप उनको और इस वीडियो में देख लीजिएगा और कुछ फॉर्मूले हम इस वीडियो में देख लेते हैं ताकि नेक्स्ट हम जो वीडियो रहेगी उससे इसके जो क्वेश्चन हैं उनको सॉल्व करेंगे। पहले हम इसके जो एक्सरसाइज में क्वेश्चन दिए हैं, क्योंकि उसको ही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो चैप्टर होता है उसका स्टार्टिंग जो एग्जाम्पल होते हैं उसको हम रीढ़ की हड्डी कह सकते हैं। यदि आपने वो दस बारह पंद्रह क्वेश्चनों की प्रैक्टिस अच्छे से कर ली तो इसके जो आप प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चनों को एक्सरसाइज वाले जो हैं उनमें आपको बहुत ज़्यादा सुविधा होती है और पूरा चैप्टर समझने में हमें आसानी होती है। मैं आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट इस प्रकार से पढ़ाऊँगा कि आपने कभी भी लाइफ में आगे भी इसको पढ़ेंगे वीडियो को तो आप हमेशा अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे एग्ज़ाम में और पूरे नंबर ला पाएंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों हम विभक्ति के नियम देखते हैं। देखिए सबसे पहले दो से विभक्त होने का नियम। देखिए इन विभाज्यता के नियम का उपयोग कहाँ पे होगा, जब भी आप संख्याओं को कैंसिल करेंगे तो एक तो हेल्प वहाँ पर होगी, दूसरी इन नियमों पर आधारित डायरेक्ट क्वेश्चन परीक्षा में पूछे जाते हैं। पहले आपको ये नियम पढ़ना चाहिए, इसका जब क्वेश्चन पढ़ेंगे तब मैं आपको वहाँ पर इनके नियम जिस प्रकार से वहाँ पर फॉलो होते हैं उसके बारे में बताऊँगा। दो से विभक्त होने का नियम क्या है, सिंपल है। दो से कोई भी संख्या कब विभक्त होगी, आप देखें उसके इकाई के स्थान पर ज़ीरो दो चार छः आठ, इनमें से कोई भी अंक दिखाई देना तो वो संख्या आसानी से दो से विभक्त हो जाएगी। यानी कि आप सम संख्या देख सकते हैं, सम संख्या में से दो से विभक्त होगी या फिर जीरो दो चार छः आठ इकाई के स्थान पर होंगे तो संख्या दो से विभाजित हो जाएगी। तो इस पूरी संख्या में भाग लगा के चेक नहीं करने, इकाई के स्थान पर देखा दो तो इसमें दो से भाग चला जाएगा, तो आप दो से इजीली इसको कैंसिल कर सकते हैं। यहाँ पे देखा इकाई के स्थान पर आठ है तो ये भी दो से विभाजित हो जाएगा। बस हमें अभी यहाँ पे सिर्फ इतना ही चेक करना है, अब इसमें हम भाग लगा के यहाँ पर नहीं देखेंगे। ठीक है, आगे है तीन से विभक्त होने का नियम। तीन से विभक्त होने का नियम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देखिएगा। तीन से विभाज्यता का नियम कहता है कि जितने भी अंक हैं संख्या के इनको पहले जोड़िए। ठीक है, तो हम इनको जोड़ते हैं सात पाँच छः आठ और चार, तो इनको जोड़कर योगफल कितना आ गया, पहले योगफल देखें सात पाँच बारह, बारह छः अठारह और आठ छब्बीस चार तीस, योगफल आया अंकों का इनका तीस। तो योगफल में तीन से भाग दें भाग जा रहा है तो कुल मिलाकर तीन से विभाज्यता का नियम कहता है कि जो संख्या उनके अंकों का योग, अंकों के योग कितना है यहाँ पे तीस, अंकों के योग में यदि तीन से भाग जा रहा है तो इस पूरी संख्या में भी तीन से भाग जाएगा। जैसे इससे समझिएगा, इनको हम प्लस करके देखेंगे, है ना। अभी हम चूंकि लिख लिख कर देख सकते हैं या फिर चलिए लिख कर यहाँ बता दी, डायरेक्ट देख लीजिए। अंकों को प्लस करेंगे, नौ छः पंद्रह, पंद्रह तीन अठारह, अठारह चार बाईस, चौबीस और एक पच्चीस, तो अंकों का योग आ गया पच्चीस। पच्चीस में तीन से भाग लगाएंगे, जाएगा क्या? नहीं जाएगा। तो नहीं जाएगा तो इस संख्या में भी तीन से भाग नहीं जाएगा। तो इस प्रकार से हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं हम नौ से विभाज्यता का नियम। नौ से विभाज्यता का नियम भी तीन से विभाज्यता का नियम जैसा सिमिलर है। इसमें हम अंकों का योग करेंगे, अंकों का योगफल में यदि नौ से भाग जा रहा है तो संख्या में नौ से भाग जाएगा। तो इसे इनको प्लस करें, सात पाँच बारह, बारह चार सोलह, छः बाईस, चौबीस और तीन सत्ताईस, तो इनका योग करा सत्ताईस, सत्ताईस में नौ से भाग लगा के देखा चला गया तीन बार, तो इस पूरी संख्या में नौ से भाग चला जाएगा। यानी कि यहाँ भी हम योगफल देखेंगे, योगफल में संख्या से भाग लगाएंगे। और इसी प्रकार इसमें देखें तीन चार सात, सॉरी सात तीन दस पाँच पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस नौ तीस, तीन तैंतीस, तो यहाँ पे योगफल आ गया तैंतीस। तैंतीस में नौ से भाग जाएगा क्या? नौ अठारह नौ तीस सत्ताईस, नहीं जाएगा, तो भाग नहीं जाएगा तो इस संख्या में भी नौ से भाग नहीं जाएगा। बात समझ आई है नहीं आई? यानी कि ऐसी संख्या जिनके योगफल में नौ से भाग जाएगा तो संख्या में भी नौ से भाग जाएगा, अन्यथा उसमें भाग नहीं जाएगा। ठीक है, तीन और नौ का सिमिलर, इसलिए मैंने दोनों को साथ बताया। हम आगे बढ़ते हैं। आगे है दोस्तों हमारा पाँच से विभक्त होने का नियम। पाँच से विभक्त होने का नियम क्या कहता है? सिंपल है, आप देखें इकाई स्थान पर ज़ीरो या पाँच दिखाई दे, इकाई स्थान पर ज़ीरो या पाँच दिखाई दे तो उस पूरी संख्या पाँच से विभाजित हो जाएगी। जैसे इकाई का अंक यहाँ पे पाँच है तो पूरी संख्या पाँच से विभाजित हो जाएगी। यहाँ पे ज़ीरो है तो ये पूरी संख्या भी पाँच से विभाजित हो जाएगी। ज़ीरो और पाँच ना दिखाई दे तो वो संख्या हमारी पाँच से विभाजित नहीं होगी। क्लियर है? सिंपल है। अब इसके बाद हम बढ़ते हैं चार से विभाज्यता का नियम। चार से विभाज्यता का नियम क्या कहता है दोस्तों? लास्ट दो डिजिट यानी इकाई दहाई, ठीक है, सिर्फ लास्ट दो डिजिट में चार से भाग लगा कर देगा। जैसे लास्ट दो डिजिट यहाँ पे बत्तीस है, चार से भाग लगाएंगे चार आठ बत्तीस जा रहा है तो इस पूरी संख्या में चार से भाग जाएगा। यहाँ पे लास्ट दो डिजिट चौवन, चार से भाग लगाएंगे चार एकम चार, एक बचेगा चौदह, तो यहाँ पे भाग लगाएंगे चार तीन बारह, दो बच जाएंगे, है ना। पूरा भाग नहीं जा रहा, तो नहीं जा रहा तो इस संख्या में चार से भाग नहीं जाएगा। देखिए चार से विभाज्यता का नियम सिर्फ लास्ट दो डिजिट देखेंगे, ठीक है, कितना, इकाई और दहाई, और इसके अलावा लास्ट दो अंकों पर ज़ीरो ज़ीरो मिल जाए, ठीक है। या तो हम दो डिजिट देखेंगे, एक और यहाँ पे दो, इस प्रकार से समझा देता हूँ। लास्ट दो डिजिट इसमें भाग लग जाएगा तो चार से पूरी संख्या कैंसिल होगी, या फिर लास्ट में दो ज़ीरो दिखाई दें, है ना, जैसे कि आप यहाँ पे इस प्रकार से देखिए सोलह सौ, दो ज़ीरो है तो संख्या चार से कैंसिल हो जाएगी। बात समझ आ रही है। अब यहाँ पर देखिएगा चार से विभाज्यता के नियम के अलावा आठ से विभाज्यता का नियम सिमिलर है, जैसे चार से विभाज्यता का नियम है वैसे ही सिमिलर है आठ से विभाज्यता का नियम। इसमें लास्ट में तीन ज़ीरो दिखाई दें या फिर लास्ट की तीन डिजिट वन टू थ्री, इकाई दहाई सैकड़ा, लास्ट की तीन डिजिट, इसमें हम आठ से भाग लगाकर चेक करेंगे। चार सौ सोलह, आठ से चेक करेंगे, आठ पाँच चालीस, एक बचेगा, सोलह आठ दूनी सोलह, तो लास्ट की तीन डिजिट में आठ से भाग चला गया तो इस पूरी संख्या में भी आठ से भाग चला जाएगा। बात समझ आ रही है ना। यदि आपको कहीं भी दिक्कत आती है तो वीडियो अवेलेबल रहेंगे यूट्यूब पर, आप कभी भी इन वीडियो को वापस से देख सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए ग्यारह से विभक्त होने का नियम, ये थोड़ा सा इसको हम कठिन भी कह सकते हैं, बाकी मैं गणित में किसी भी चीज़ को कठिन नहीं मानता और आपको भी नहीं मानना चाहिए, लेकिन इसको ध्यान देना है ना। ग्यारह से विभक्त होने का नियम, यहाँ से क्वेश्चन भी ज़्यादातर पूछे जाते हैं, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ ध्यान दीजिएगा। इसमें हम कैसे चेक करेंगे, इससे बड़ी संख्या है, इसमें ग्यारह से भाग जाएगा अथवा नहीं जाएगा, तो इसके लिए सिंपल है। यहाँ पे विषम स्थान देखिए, विषम स्थान यानी कि पहला, तीसरा, पांचवा, सातवां विषम स्थान, सम स्थान दूसरा, चौथा, छठा और आठवां। तो क्या होते हैं सम और विषम स्थान। तो हम सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, विषम स्थान लेंगे। विषम स्थान पर अंक है एक, फिर है पाँच, फिर है छः, फिर है ज़ीरो। विषम स्थान यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, आप समझ जाएंगे। विषम स्थान है ना, विषम स्थान पर जो संख्या उनको लिखा। अब यहाँ पर हम सम स्थान पर जो संख्या है उनको लिखेंगे, ठीक है। सम स्थान पर जो डिजिट है यानी कि नौ है, फिर चार है, फिर एक है और फिर आठ है। इनको हम अलग-अलग प्लस करते हैं, विषम स्थान और सम स्थान पर जो अंक है, इसके बाद दोनों का अंतर देखते हैं, है ना। तो यहाँ पे देखें पहले कितना आ गया, आ, पाँच, सॉरी पाँच और छः, छः दूनी बारह माइनस, यहाँ पे देखें तो कितना आएगा, यहाँ पे दस चार चौदह और आठ कितने हो जाएंगे बाईस।
अब हम बड़ी संख्या में से घटा के देख लेना है ना, पहले इसको भी लिख सकते थे, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो बाईस में से बारह जाएंगे, कितने बचेंगे यहाँ पे दस। इतना हमें करके चेक करना होगा। इतनी बात समझ में आ गई। विषम स्थान पर अंक हैं उनको प्लस करना है और सम स्थान पर जो अंक है उनको प्लस करना है। इसको आप दोनों को अंतर कर देना है। जो अंतर आएगा या तो वो ज़ीरो आना चाहिए या फिर ग्यारह का मल्टीपल आना चाहिए, ग्यारह के पहाड़े में आना चाहिए ना, ग्यारह का पहाड़ा कह सकते हैं। देखिए इनका अंतर दस आया, ना तो ज़ीरो आया ना ग्यारह से विभाजित होगी संख्या। तो इस प्रकार की कंडीशन में जो संख्या होगी वो ग्यारह से विभाजित नहीं हो सकती। यदि अंतर ज़ीरो आता या ग्यारह का मल्टीपल आता तो वो संख्या हमारी ग्यारह से विभाजित हो जाती। चलिए अब दूसरी को चेक कर लेते हैं, है ना। इस पर विषम स्थान पर नौ है, फिर ज़ीरो है, फिर नौ है, फिर तीन है, बाकी बचे सम स्थान पर। तो नौ ज़ीरो नौ तीन, इनको प्लस करेंगे माइनस, बाकी बचा कितना सिक्स सेवन सिक्स टू, कितना है नौ दूनी अठारह और बीस इक्कीस, माइनस यहाँ पे देखें तो हम कितना छः दूनी बारह और सात, कितने हो जाएंगे बारह सात उन्नीस और दो इक्कीस, तो इक्कीस में से इक्कीस जाएंगे ज़ीरो। देखिए इन दोनों का अंतर ज़ीरो आ गया, हमने अभी वही देखा ज़ीरो आया ग्यारह का मल्टीपल, तो अंतर ज़ीरो आ गया इस प्रकार से, तो इस संख्या में ग्यारह से भाग चला जाएगा। ठीक है, तो इसको आप याद रख लेंगे, थोड़ी सी प्रैक्टिस करिएगा, सब कुछ हमें आसान लगने लगता है, बस प्रैक्टिस हमें गणित में करना होती है। लास्ट देखिएगा सात से विभक्त होने का नियम। ठीक है, इसका ज़्यादातर यूज़ नहीं होता है लेकिन हम इसको पढ़ लेते हैं। सात से विभाज्यता का नियम क्या होगा, जैसे आपके सामने संख्या है तो इसमें से लास्ट संख्या को अलग करिए, ठीक है, और जो संख्या शेष बच गई वो कितनी अठासी है। अब जो लास्ट अंक है ना इकाई का अंक, इसको हम दोगुना करते हैं, इकाई का अंक को दोगुना करेंगे कितना आएगा चार। इकाई को अंक को शेष संख्या से माइनस करते हैं, कितना आ गया चौरासी। तो जो संख्या हमारे सामने अब प्राप्त होगी इसमें हम सात से भाग लगाकर देखते हैं, सात एकम सात, सात दूनी चौदह। यदि इसमें भाग चला गया शेष संख्या में तो संख्या में सात से पूरा भाग चला जाएगा। अब इसको समझिएगा और क्लियर होगा। लास्ट अंक का दोगुना है, तीन दूनी छः, शेष संख्या छियासठ, छियासठ से इकाई का अंक दोगुना माइनस करेंगे साठ। अब इसमें लगा के देखेंगे सात से भाग, सातों आठों छप्पन, चार बचा रहा नहीं जा रहा भाग, तो नहीं जा रहा तो इस संख्या में सात से भाग नहीं जाएगा। बात क्लियर है, मैं बहुत आराम से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। अभी भी आपको कोई परेशानी आ रही हो तो मुझे बताइएगा, मैं अगले वीडियो से उनको सुधारने की कोशिश करूँगा।
चलिए आगे देखिएगा, हम कुछ विशेष फॉर्मूले और इस वीडियो में देख लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो से हम डायरेक्ट जो क्वेश्चन है उनकी प्रैक्टिस करेंगे। चलिए, ये सारे फॉर्मूले आपको पूरे मैथमेटिक्स में काम आने वाले हैं, बहुत बेसिक फॉर्मूले हैं, ध्यान दीजिएगा। ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है? A square plus B square plus two A B. आपने यूट्यूब पर या कहीं पर मोदी जी की वीडियो देखी होगी, वो हमेशा ए प्लस बी का होल स्क्वायर बताते हैं और फॉर्मूला हमेशा गलत सुनाते हैं, लेकिन कॉन्फिडेंस बहुत हाई होता है। चलिए कोई बात नहीं, आप सही याद रखिएगा। ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होगा? A square plus B square plus two A B. यदि बीच में माइनस आ जाए तो यहाँ पे आएगा A square plus B square minus two A B, है ना। यदि ऐसा फॉर्मूला ए प्लस बी का होल स्क्वायर और बीच में लगाओ प्लस ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो फॉर्मूला होगा two A square plus B square. अगला है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, बीच में माइनस लगाओ, सिमिलर माइनस लगा ए माइनस बी का स्क्वायर, यदि बीच में माइनस है तो फिर हमारा फॉर्मूला बनेगा four A B. A square minus B square, तो एक बार प्लस एक बार माइनस, ए प्लस बी और ए माइनस बी। इनको आप लिख लिख कर थोड़ा सा प्रैक्टिस करिएगा, इजीली आपसे याद हो जाएंगे। आगे हम देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट फार्मूला है ए प्लस बी का whole cube, A cube B cube plus three A B और ब्रैकेट में आएगा ए प्लस बी। यदि बीच में माइनस है ए माइनस बी का होल क्यूब, तो यहाँ सभी जगह माइनस आ जाएगा, A cube minus B cube minus three A B और ए माइनस बी, यानी कि हमारे दो फॉर्मूले लगभग सिमिलर रहते हैं, है ना। A cube plus B cube, इसका फॉर्मूला होगा बीच में प्लस है तो यहाँ पे प्लस आएगा, A plus B A square, लेकिन यहाँ पे माइनस आएगा, गलती मत करिएगा, A square minus A B plus B square, बीच में यदि माइनस है तो पहले यहाँ पे माइनस आएगा ए माइनस बी, लेकिन यहाँ पे प्लस आएगा, उल्टा होता है इसमें, A square plus A B plus B square. तो ये सबसे महत्वपूर्ण फॉर्मूले थे, वो मैंने आपको यहीं पे क्लियर कर दिए, पूरे मैथमेटिक्स में फॉर्मूले में काम आने वाले हैं। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो से हम जो क्वेश्चन है उनकी एक्सरसाइज करेंगे। थोड़ा सा पेशेंस ज़रूर रखिए, मैं आपसे फिर से कहता हूँ कि एक दिन में कभी सफलता नहीं मिलती। जो लोग शॉर्टकट यूज़ करते हैं वो हमेशा फेल होते हैं, या ये कहिएगा कि 99% लोग उसमें फेल हो जाते हैं। लेकिन जो थोड़ा पेशेंस के साथ सही राह पर चलते हैं, समय ज़रूर लगता है, लेकिन वो 100% सफल होते हैं। इस बात को आप अच्छे से बिठा लीजिएगा। मैथ्स को सीखना है तो थोड़ा सा समय तो देना पड़ेगा, है ना, थोड़ा समय देना पड़ेगा, क्योंकि मैंने भी मैथ्स सीखा था तो मुझे भी कभी बहुत काफ़ी समय लग गया था, लेकिन मैं आपको इतने अच्छे तरीके से पढ़ा रहा हूँ कि आप 4 से 6 महीने ढंग से इसको पढ़ लें तो आपको कहीं भी भटकने की आवश्यकता नहीं होगी, ना कहीं पर भी आपको परेशानी नहीं होगी, है ना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट्स प्रत्येक वीडियो पे आप करना। मैं हर वीडियो में हो सकता है इस चीज़ को ना कहूँ, तो आप मुझे आगे के लिए जो भी मार्गदर्शन है वो देते रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।